नमस्कार, Education India पर आपका एक बार फिर से स्वागत है। और अभी हम इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं Mausam Update के बारे में और आपको इस वीडियो में बताएंगे कि आगे आने वाले दिनों में कहां-कहां पर बारिश हो सकती है और कहां-कहां पर लू चलने की संभावना है। इसके साथ ही मानसून के ताज़ा अपडेट की भी इस वीडियो में हम बात करेंगे। ऐसे में आप इस वीडियो को अंत तक ध्यान से पूरा जरूर देखिएगा, लेकिन उससे पहले आपसे छोटी सी गुजारिश रहेगी कि आप वीडियो को लाइक और शेयर कर दें। साथ ही ऐसे वीडियोस देखने के लिए चैनल को अभी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दें और कमेंट बॉक्स में आप अवश्य बताइएगा कि आप किस राज्य के किस जिले से ये वीडियो देख रहे हैं। सबसे पहले अगर हम मानसून के बारे में बात करें और आपको बताएं कि फिलहाल मानसून की क्या स्थिति है और मानसून कहां तक पहुंचा है, तो आपको बता दें मानसून ने एक बार फिर से रफ्तार पकड़ ली है। और आपको बता दें जहां 5 जून तक मानसून गोवा में एंट्री करने वाला था और 2 जून तक ही मानसून की एंट्री गोवा में हो गई है। और यहाँ पर ये जो आईएमडी का मैप है ये बताता है। इसके अलावा जो मानसून है वो कर्नाटक तक पहुंच चुका है, केरल और तमिलनाडु को लगभग पूरी तरीके से कवर कर चुका है, लेकिन आंध्र प्रदेश वालों को फिलहाल इंतजार करना पड़ेगा क्योंकि मानसून जो यहाँ पर पश्चिमी साइड है यहाँ से तो तेजी से आगे बढ़ रहा है, लेकिन पूर्वी साइड में धीरे-धीरे आगे बढ़ रहा है। वहीं मेघालय, मिजोरम, नागालैंड, त्रिपुरा इन राज्यों में भी कल या परसों तक मानसून की एंट्री हो सकती है। वहीं अगर महाराष्ट्र की बात करें तो आपको बता दें मानसून अपडेट को लेकर जो पहले यहां पर बुलेटिन जारी किया गया था उसके अनुसार तो करीबन करीबन 7-8 जून तक मानसून महाराष्ट्र में दस्तक दे देगा, ऐसा मौसम विभाग का कहना था। लेकिन आपको बता दें जिस प्रकार से मानसून ने अभी रफ्तार पकड़ी है उस हिसाब से तो यही लग रहा है कि आने वाले 2 से 3 दिनों के भीतर ही मानसून की एंट्री महाराष्ट्र में हो जाएगी। वहीं धीरे धीरे मानसून अब आगे बढ़ने लग गया है, तो ऐसे में राजस्थान, उत्तर प्रदेश, यूपी, बिहार, हरियाणा, मध्य प्रदेश वालों के लिए भी खुशखबरी है कि थोड़े ही दिनों के भीतर अब गर्मी से निजात मिल जाएगी। आइए बात कर लेते हैं कि किस प्रकार से यहाँ पर मौसम को लेकर अभी की जो जानकारी है वो आ रही है और कहां-कहां पर आने वाले दिनों के अंदर बारिश हो सकती है। तो आपको बता दें मौसम विभाग ने अगले 4 दिनों में उप हिमालय पश्चिम बंगाल में भारी बरसात की भविष्यवाणी कर दी है। और मौसम विभाग ने कहा है कि शुक्रवार तक क्षेत्र में दक्षिण पश्चिम मानसून के आगे बढ़ने की स्थिति अनुकूल हो गई है। आईएमडी ने कुछ दिनों में गंगीय पश्चिम बंगाल में गरज के साथ बारिश और हवाओं का पूर्वानुमान जारी किया है। इसके अलावा आपको बता दें आईएमडी ने अगले 4 दिनों में सिक्किम और पूर्वोत्तर राज्यों में तेज बारिश की संभावनाएं जाहिर की है। असम, मेघालय और अरुणाचल प्रदेश के कई हिस्सों में बारिश दर्ज की जा सकती है। इसके अलावा मौसम विभाग ने ओडिशा के मलकानगिरी, कोरापुट, नबरंगपुर, रायगढ़, गजपति, क्योंझर, मयूरभंज, बालासोर, भद्रक और कालाहांडी सहित कई जिलों में गरज के साथ बौछारें पड़ेगी, इस प्रकार का अनुमान लगाया है।
इसके अलावा हिमाचल प्रदेश में हल्की से मध्यम बारिश की संभावनाएं बनी हुई है। वहीं आगे बढ़ते हैं और बात कर लेते हैं देश के उत्तरी राज्यों की और आपको बताते हैं कि देश के उत्तरी राज्यों में आगे आने वाले तीन चार दिनों तक मौसम कैसा रहेगा। तो आपको बता दें आईएमडी के अनुसार राजस्थान में तीन जून तक, वहीं दक्षिण पंजाब, दक्षिण हरियाणा, उत्तर प्रदेश और उत्तरी मध्य प्रदेश में चार जून तक और विदर्भ में पाँच जून तक लू की स्थिति होने की संभावनाएं जाहिर की है। कल तीन जून को राजस्थान के Dholpur, Kota, टोंक, Karauli जिलों में लू चलने की संभावनाएं बनी हुई है। इनके अलावा Bikaner, Churu, Hanumangarh, गंगानगर और Nagaur जिलों में भी लू चलेगी। वही बात कर लेते हैं यहाँ पर हरियाणा की, तो आपको बता दें हरियाणा में भी फिलहाल लू की जो चेतावनी है वो दी गई है दक्षिण व दक्षिण पूर्व हरियाणा के अंदर। इसमें आपको बता देते हैं कि कौन कौन से जिले शामिल है, तो महेंद्रगढ़, रेवाड़ी, झज्जर, गुरुग्राम, नूंह, पलवल, फरीदाबाद, रोहतक, सोनीपत और पानीपत में लू चलने की संभावनाएं फिलहाल बनी हुई है। ये था पूरे देश का मौसम आने वाले कुछ दिनों के लिए। वीडियो अगर पसंद आया तो वीडियो को आप लाइक करिएगा और साथ ही ऐसे वीडियोस देखने के लिए चैनल को अभी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिएगा। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में किसी नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।